साथियों, नमस्कार, मैं हरिश्चन बनवाल आज के इस वीडियो में मैं आपके सामने अर्विंद केजरिवाल और ममता बनर जी की कुछ समानताओं की बात करूँगा कुछ ऐसी सिमिलर्टीज जो एक प्रतियोगिता की तरह दोरों के बीच चल रही है और ये सिमिलर्टीज ऐसी है दोस्तों जिसे सुनकर देखकर आप हैरान रह जाएंगे सनातन संस्कृती को अपमानित करने का एक ऐसा प्रयास चल रहा है एक ऐसी प्रतियोगिता चल रही है जिसमें कोई भी किसी से पीछे नहीं रहना चाहता है और याद रखे प्रधान मंत्री मोदी से मतलब कॉम्पिटीशन करने के चकर में उन्हें हटाने के चकर में उन्हें बदनाम करने के चकर में ये दोनों ऐसी चीजें कर रहे हैं एक तरफ जहां टीमसी ने इसी खेल में शामिल होते हुए राश्टपती जो देश की पहली महिला आदिवासी राश्टपती हैं उसे बदनाम करने का कोई प्रयास नहीं छोड़ा तो वहीं दूसरी तरफ अरविंद केजरिवाल जी ने और उनकी पाटी ने एक ऐसा दाव चला है जिसमें सीधे सीधे सनातन संस्कृती को मानने बाले को चुनोती देने का प्रयास किया गया है और अभी जो स्टार केमपेनर की लिस्ट जारी की गई है ना उसमें खुले आम अरविंद केजरिवाल ने और उनकी पाटी ने ये एहसास खरा दिया है सनातन संस्कृती को अपमानित करने बदनाम करने का ये जो खेल चल रहा है ना उसका जो contemporary news है वो मैं आपको दिखाओ लेकिन कुछ backgrounder भी आपको दिखाता हूँ और ये similarities को पकड़ने की कोशिश कीजिए आप देखिए कि एक तरफ जहां ममता बनर जी ने उन्हें जैस्री राम के नारे से कितनी दिक्कत थी बलकि उन्हें ये नारे गाली लगते थे आप भूले नहीं होंगे अभी केजरी वाल की भी चीज दिखाओंगा मैं आपको लेकिन पहले आप सुनिये कि ममता बनर जी को भगवान राम के नारे से कितनी दिक्कत होती थी आप सुन लीजी ये ममता बनर जी की बात है लेकिन अर्विंद केजरिवाल को भी भगवान राम से बड़ी दिक्कत थी और ये कई कहानिया सुनाते थे नानी वाली कहानी तो आपको याद होगी और देखिये किस प्रकार से राम मंदिर का निर्माण ना हो सके इसके लिए विरोध करते थे आप ये सुन लीजिए मैं सोच रहा था कि अगर जवालण नहरू जी स्टील अथोरिटी ओफ इंडिया की जगे मंदिर बना देते तो क्या इस देश का विकास हो सकता था देख रहे हैं ना सबसे बड़ी दिक्कत प्रधान मंत्री मोधी से थी इनके अंदर प्रधान मंत्री बनने की जो महत्वा कांख्षायना वो हावी थी और अब तो दोनों के बीच प्रबल हो गई है आप एक ही करके देखिए ममता बनर जी जब इन्होंने बंगाल का चुनाव जीता तो किस प्रकार से एकदम नाशनल एंबिशन लेकर की ये चल पड़े थी आप रिपोर्ट देख लीजे अभिशेक बनर जी को बंगाल का मुख्य मंत्री और ममता बनर जी वो प्रधान मंत्री बनने चली थी और कई राजियों में आपको पता होगा गोवा, तरिपुरा, कई राजियों में उन्होंने अपने पैर पसारे हाला कि बाद में ये चीजें मध्धम पड़ी थी लेकिन इसके बाद भी दोनों की जो इच्छाएं हैं वो कम नहीं हुई आपको मैं एक छोटा सा बयान आपको सुनाता हूँ ममता बिनर जी का कि देखिये ये हाल का बयान है जिसमें वो बता रही है कि सब मिलकर चलेंगे और बंगाल से इसकी लडाई की शुर्वात होगी आप देख लीजिए और यही हाल तो अर्मिन केजरिवाल का है उनकी महत्वा कांक्षा भी हिलोरे मार रही है इस समय तो आप साब देख पा रहे होंगे न क्योंकि जहाँ जहाँ चुनाव हो रहे हैं माचल प्रदेश में हुए उसके बाद गुजरात में MCD में और तमाम जगहों पर अर्विंद केजरिवाल की च्छाएं कितनी बढ़ चुकी है और खुल कर इनके नेताब कह रहे हैं कि आप हम सब को अरेस्ट कर सकते हैं लेकिन अर्विंद केजरिवाल ही प्रदान मंत्री बनेंगे और आप उनके बयान को सुनिये दोस्तों तो आपको पता चलेगा कि वो सीधे सीधे प्रदान मंत्री मोधी को चुनावती देते हैं ये तो दूसरी सिमिलर्टी हो गई अब मैं जो तीसरी समानताएं बताने जा रहा हूँ न उसे देखकर आपको आश्यर होगा लेकिन ये जो पैटर्न है न ये भी एक बड़ी कहानी बता रहा है इसे अपनाने में इन्हें अच्छा नहीं लगेगा दोनों के मंत्रियों के बीच भी जेल जाने की होड लगी दोनों के बीच आप देख लीजे सत्येंद्र जैन जो केजरीवाल के सबसे इमानदार मंत्री हैं पदम स्री देना चाहते थे वो तीस मई से जेल में है और इतने गंभीर आरोप जेल मंत्री है और बहुत सारे गंभीर आरोप लग चुके हैं इन पर ये हैं इनके मंत्री अभी तक छूट नहीं पाएं अभी भी जमानत पर ही बात हो रही है और उसके बाद आप चलिए पार्थ चैटर जी जो ममता के मंत्री हैं इनकी तो कहानी आप तो पूरा देश जानता है न ये भी जनाब 23 जुलाई को गिरफतार हुए थे और आज क्या चल रहा है नवंबर आ गया है तो आप बेसिकली मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ब्रहष्टाचार की कितने गंभीर आरोप है और अदालत में सबूत कितने पेश किये गये होंगे कि अब तक इनकी जमानत नहीं हो पा रही है तो ये एक बड़ी समानता और हो गई दोनों ही पार्टियों के बीच में और केजरीवाल और ममता बनरजी के बीच की समानताएं दिखा रहा हूँ और जब मंत्री गिरफतार है तो घोटाले भी तो सामने आएंगे और नोटों का अमबार जिसे देखने के लिए आज जनता महनत करती है जिसे एक एक रुपिया कमाने के लिए महनत करना पड़ता है ना उन निताओं के घरों से उन दलों के घरों से नोटों के अंबार मिल रहे हैं आप देखिए ये टीमसी के मंत्री जो पार्थ चैटर जी की कहानी बता रहा हूं उनकी जो करीबी है उनके घर में जब छापा पड़ा तो नोटों का पहाड मिल गया 23 करोड कैश 3 केजी सोना और ये दूसरी बार में पहली बार में भी इसी तरीके के हालात दिखने को मिले थे और केजरी बाल जी की भी बात आप सुन लीजिए केजरी बाल जी ने जो खाम किया वो इस देश में किसी ने किया ही ने महा ठग से भी ठग लिया ये आरोप लगे औ और जो इनके जेल मंत्री है ना उन पर तो ये भी आरोप लगे कि हर महिने जेल में प्रोटेक्शन मनी के तौर पर करोडों रुपिय एट लिये गए इसके अलावा एक और बात दिखाता हूं हाला कि मैंने इनके स्कैम पर तो A2Z घुटाला दिखा दिया है आप देखिए ये बिल्कुल नई खबर है 100 करोड की रिश्वत शराब घुटाले के मामले में जानकारी निकली है आप सिर्फ हैडर पढ़िए 100 करोड की रिश्वत सिसोधिया समय 34 VIP ने बदले 140 फोन शराब नीती पर ED का बड़ा दावा अब आप समझेए 100 करोड का घुटाला है ये शराब घुटाला और इसमें जिस तरीके के पैटर्न सामने आ रहे हैं आप यकीन मानी हाला कि केजरी वाल की पाठी थोड़ी चालाक है पैसों को ऐसे नहीं मिलेगी जैसे बाक्यों क या मिल जाता है यहां तो अलग तरीके का घुटाला है और ये जो एड दिखता है ना टीवी में अख़बारों में इसी की वज़ा से ये चीजे सामने नहीं आ पा रही हैं अब मैं आपको इनकी ताजा खबर दिखा देता हूं जिसकी वज़ा से मुझे ये स्टोरी बनानी पड़ा अभी आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में MCD के लिए स्टार प्रचारकों के लिस्ट जारी की और जानते हैं उसमें एक नाम कौन सा है राजेंद्र गौतम का कौन है पताने की जरूत है क्या किस प्रकार से इस वेक्ति ने हिंदू देवी देवताओं को अपमानित किया हिंदू धर्म का अपमान किया सनातन संस्कृति का अपमान किया ये कल्यान मंत्री रहे हैं लेकिन जहर वो रहे थे हिंदू धर्म के खिलाप शपत दिलवा रहे थे आप इनका एक छोटा सा वीडियो देख लीजिए साथियों ये वीडियो देखना जरूरी है इसलिए जरूरी है ताकि आप इनकी नियत को समझ सके ये तातकाली कलाप के लिए कुछ भी करते हैं इन्हें लगता है कि इससे फाइदा है तो ये करते हैं इन्हें लगता है कि इससे नुकसान है तो मंत्री पत से हटा देते हैं फिर इन्हें लगता है कि इन्हें फाइदा है तो फिर जोड़ लेते हैं, ये पूरी की पूरी कवायद है, अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ऐसा क्यों किया इन्हों ने, क्यों कर दिया, तो उसके लिए आपको कुछ बयान दिखाता हूं, अभी केजरिवाल ने जो फैसले किये, उससे केजरिवाल से मुस्लिम जो मतदाता, अलपसंख्यक मतदाता, अलपसंख्यक का मतलब इस देश में मुस्लिम ही माल लिया गया है, तो आप माल लीजी, तो मुस्लिम तुष्टी करण की निती में थोड़ा लोचा आ गया है, क्यों तुम जब कहते थे कि हम धर्म की राजियुति नहीं करेंगे तो आज धर्म की राजियुति क्यों कर रहा हूं अब जाहिर तोर पर जब मुस्लिम मद्दाता नाराज हो जाएंगे तो उन्हें तो छोड़ना नहीं है न ये तो बड़े चालाक हैं इनके लिए तो दो ही लोग काम करते हैं या तो अलपसंख्यक के वोट ले लो और एक वर्ग तयार कर लो जातियों में या लोब लालत से ब दुलेया भस्रा करता है अपमानित करता है और तभी जाकर के मनोश तिवारी को ये कहने का मौका मिलता है कि जो ये शब्द बोले गया है न ये राजेंदर पाल गौतम के नहीं है बलकि अरविंद केजरिवाल के हैं और तभी आरोप लगाय जाता आप ये थोड़ा सा हिस् के बलकि वो अरविंद केजरिवाल जी के भी थे और इस बात में दम है 这个 Kolka की नियत यही मनशाए बहुआ ही खुद को बहुद को बहुद करुमान भर्छ बताते नहीं खुद को बहुदको बहुद करुंद आरोड़UD फे की नियत करेंकरत तो हिंदू धर्म की, प्रधान मंतरी मोधी की तो खेर कोई बात नहीं, आप गाली देते रहें, उसमें भी लोग नाराज होते हैं, लेकिन ये खुल करके प्रधान मंतरी मोधी का विरोत करने के लिए हिंदू धर्म का भी अपमान करता रहा है, और इसी प्रकार का हाल, ये ज कौनसा मंतरी, देखिए क्या कह रहे हैं, एक बार सुनिए, बांगला में कह रहे हैं, लेकिन मैं आपको अर्थ भी बताता हूं, सुनिए, और ये जो टी-मसी के मंतरी बोल रहे हैं ना, किसे बोल रहे हैं, भारत की उस पहली महिला आदिवासी राश्पती को, द्रौपदी मुर्मुक, जो पहली बार बनी है, इस देश में आज तक कभी किसी पाटी ने किसी आदिवासी महिला को राश्पती नहीं बनाया, जबकि इतनी बड़ी जन संख्या है, लेकिन जैसे ही बनाया, तो अपमान जनक टिपड़ी की जा रही है, क्या कह रहे हैं, मैं बताता हूं we don't judge by looks, मैं look के हिसाब से judge नहीं करता, we respect the chair of the president of India, but hey, how does your president look, लेकिन ये राश्पती दिखती कैसी है, अब आप सूच ये, कि ये मंत्री है बंगाल का, वो उनके चहरे पे टिपड़ी कर रहा है, वो उनके रंग पे, रूप पे, मतलब आप समझे कि ये एक प्रकार से जात आतिवादी, नसल बेदी, हर तरह की टिपड़ी है, जो इस दुनिया में, बिलकुल किसी भी तरीके से जायज नहीं ठहराया जा सकता, ये एक अभधर टिपड़ी है, और इस पर तो खेर सुवेंदू अधिकारी जो वहां के leader of opposition है, उन्होंने का है कि हम F.I.R. भी दर्ज क कराएंगे, लेकिन सवाल ये है कि T.M.C. ने राश्टपती का आपमान क्यों किया, इसे समझने की जरूरत है, और इसके लिए आपको मैं एक खबर दिखाता हूँ, पढ़िए, आप ये खबर, ये बिलकुल नई खबर है, ये एक दिन पुरानी खबर है, नंगे पैर 2 किलो पैदल चलकर भगवान जगननात के दर्शन किये, और जब ये जा रही थी न, तो लोगों का ताता लग गया, लोग देखने के लिए, कि अच्छा राश्टपती भी भगवान के प्रती समर्पित होकर ये कारी कर रही, आप देखिए ये वीडियो आपको समझ में आएगा, देखिए किस तरीके से लोग उत्साहित होकर सडकों के चारो और खड़े हो गये, और राश्टपती एकदम अपनी भावना को प्रदर्शित करते हुए, अपने पौराणी संस्कृती को गर्व करते हुए, वो पैदल जा रही है, आप देख लिजे थोड़ा सा विजवाद और जानते हैं दोस्तों, ये इतिहास में पहली बार हुआ है, आज तक हमें अपने देवी देवताओं, अपने धर्व गरंतों, अपनी संस्कृती के प्रती हिंता का भाव भरने की कोशिश की गई, लेकिन राश्टपती ने इसे गर्व का विशे बना दिया, और जब वो पहुंची तो आप देखिए, किस प्रकार से वो प्रसाद ग्रहन कर रही है, जमीन पर बैठ कर, आम लोगों की भाती, ये नहीं कि मैं राश्टपती हूँ, भगवान के आगे हर आदमी बराबर होता है, चाहे वो राश्टपती हो, चाहे कोई सामान ये नागरी को, और चिड़ गया, ये 21 जून की बात बता रहा हूँ, तब मीडिया वाले पढ़ गए कि ये हैं कौन, कहां से ये कौन सी नेता है, उतना नाम नहीं था, गवर्नर तो बनाय था, मुदी जी ने, लेकिन तब भी वो पहचान नहीं बनी, और जब मीडिया वाले पहुंचे, तो ज और इन ही तस्वीरों को देख करके, इनको मिर्ची लग गए, ये जो कॉंग्रेसी है ना, उनको मिर्ची लग गए, ये पूरा का पूरा एको सिस्टम तो एक ही है, और तब कॉंग्रेस के दिगज नेता ने एक बयान दिया था, आज आपको मैं सुनाता हूँ, तब आपको टी-मसी की मानसिक्ता पता चलेगी, आप सुनिये ये बाइट, सुना आपने, क्या कह रहे हैं, अजोई कुमार, ये कह रहे हैं कि जो राश्पती है, द्रापदी मुर्मु, वो एक बुरी विचार धारा का प्रतिनिधित्व करती हैं, आप सुनिये, सोचिये, और ये समझन का प्रयास कीजिए कि वो बुरी विचार धारा क्या है, जिसका ये प्रतिनिधित्व करती है, अब इस विचार धारा को समझना हो, तो आपको मैं कुछ चीजें दिखाता हूं, फिर आपको समझ में आएगा, जब द्रापदी मुर्मु, नाम के ऐलान के बाद पहली बार ब कॉलकता में, आप देख लीजिए फिर आपको TMC, कॉंग्रेस, सारे कनेक्शन और सनातन धर्म के प्रति, ये जो नफरत है वो समझ में आएगा, आप देखिए कॉलकता में स्वामी विवेका नंद के पुष्टैनी घर को देखने पहुंची द्रापदी मुर्मु, और वहा वासी महिला राष्टपती हैं, बनाया नहीं, लेकिन जैसे ही सनातन धर्म के प्रति, इनकी भक्ती दिखी, नफरत का भाव फैल गया इनके बीच में, और एक नेरेटिब बनाने की कोशिश की गई, कि ये ठीक नहीं है, ये अच्छा नहीं है, आप देखिए जो इनके गैं जूटी निगली, और आप देखिए कि किस तरह से दो अलग-अलग तस्वीरों को मिला कर, जगों को मिला कर, ये फेक तस्वीर तैयार की गई थी, और जब सोशल मीडिया पर इनका जूट पकड़ा गया, तो अपना ट्वीट डिलीट करते वे, इन्होंने माफी मांग ली और याद रखिए कि जब मैं प्रशान भुशन की बात कह रहा हूँ ना, तो ये वही वेक्ति हैं जो अभी हाल ही में भारत जोडो यात्रा में शामिल हुए थे, आप समझे ये मोदी से नफरत करने के चकर में ये पूरा का पूरा लेफ्ट लिबरल गैंग कुछ भी कर सकत है, ये किसी से भी मिल सकता है, ये किसी के साथ भी खड़ा हो सकता है, सर्फ एक ही मकसद है मोदी का विरोध करना और इसी वजह से ये सनातन संस्कृती का भी खुल कर विरोध में उतर आएं, वो चाहे ममता बनर जी हो या फिर अरविंद के इजरिवाल, साथियों इस देश के लोकतंत्र में तमाम दलों की अपनी जगह, अपनी मर्यादाएं, तमाम दल आगे बढ़ने के लिए, सत्ता हासिल करने के लिए प्रतियोगिता करते हैं, और पूरी दुनिया में होता है, और यही तो लोकतंत्र की खुबसूरती है, लेकिन भारत में जब से मोदी काल का युग आया है, तब से विपक्षी दलों में ना जाने कौन सी बात फैल गई है, कि वो प्रतियोगिता तो करते हैं, लेकिन प्रतियोगिता किस चीज की होती है, वो पूरी तरह से नकारात्मक होती है, देश विरोधी होती, सनातन संस्कृती के विरोध में चीजें होती है, पहले ये चीजें दबी छिपी होती थी लेकिन जब से प्रधान मंत्री मूदी का काल आया है वो काफी परिश्रम करते हैं वो मेहनत करते हैं लोगों के सामने उनका काम दिखता है तब से जाकर के ये सारी चीजें खुल कर मैदान में सामने आ गई ही और इस बात को मैं अच्छी बात बता रहा हूँ ये अच्छी बात है देश के लिए कि लोग समझ रहे हैं इस देश की जनता समझ रही है और इसे ही आगे इसी प्रकार से ना किवल समझने की जरूरत है बलकि हम सब को मिलकर इसका परदाफाश करने की भी जरूरत है बहुत बहुत धन्यवाद आप से निवेदन है दोस्तों कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा नमस्कार